तेरहवां प्रश्न है ना,
हाँ।
तीन अंकों की
सबसे बड़ी संख्या
सबसे बड़ी संख्या
व सबसे छोटी संख्या का अंतर।
वे
सबसे छोटी संख्या
सबसे छोटी संख्या
का अंतर होगा।
का अंतर कितना होगा। ठीक है, यही पूछा गया ना, यानी आपसे ही पूछा गया है कि तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना होगा।
हाँ।
ठीक है, चलो ठीक है, ऑप्शन बोलो जरा क्या क्या दे रखा है।
हम्म। नौ हजार नौ सौ
नौ हजार नौ सौ
आठ सौ निन्यानवे
आठ सौ निन्यानवे नौ हजार एक।
नौ हजार एक एक।
ठीक है, और एक ऑप्शन और ले लेते हैं, इनमें से कोई नहीं, पांच हमारे पास ऑप्शन है।
हम्म। डन कोई नहीं।
देखो तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या, देखो तीन अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या होगी ना वो कौन सी होगी, इसका ध्यान रखना। तीन अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या होगी वो होती है तीन बार नौ लिखो आप। हाँ, सबसे बड़ा बोले तो नौ को, तीन अंकों के बोले तो तीन बार नौ, चार बोले तो चार बार नौ, और पांच अंकों के बोले तो पांच बार नौ।
हाँ। पाँच
सबसे छोटी, तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? तो सबसे छोटी का मतलब कैसे निकालेंगे, देखो तीन अंकों की सबसे छोटी, सबसे पहले तो एक लिखना है, उसके बाद जीरो लिखना है और उसके बाद जीरो लिखना है।
हाँ। हाँ।
ये तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या होगी। तो सबसे बड़ी संख्या कितनी हो गई और सबसे छोटी संख्या सौ, तीन अंक है ना।
नौ सौ निन्यानवे सौ। हाँ।
अब बोल रहा है इनका अंतर कितना होगा, तो अंतर करना है इन दोनों का माइनस करना है। तो नौ सौ निन्यानवे में से हम अपन सौ को माइनस करेंगे, क्या गया,
हम्म। आठ सौ निन्यानवे।
देखो ऑप्शन दे रखा था,
हाँ।
आगे समझ में कर लीजिए कॉपी। बहत्तर से गुणा करना था, किसी संख्या को बहत्तर से गुणा करना था, परंतु गलती से
करना। गलती से सत्ताईस से गुणा कर दिया गया।
किसी भी संख्या को बहत्तर से गुणा करना था, परंतु गलती से सत्ताईस से गुणा कर दिया, सत्ताईस से गुणा कर दिया।
गलती से सत्ताईस से गुणा कर दिया गया।
इस प्रकार उसके उत्तर में अंतर,
अंतर तेईस हजार एक सौ पिचहत्तर
इस प्रकार उसके उत्तर में अंतर तेईस हजार एक सौ पिचहत्तर
एक सौ पिचहत्तर प्राप्त हो जाता है।
प्राप्त हो जाता है।
तो संख्या कौन सी होगी?
तो संख्या कौन सी होगी, यही पूछा ना आपको, तो संख्या कौन सी होगी।
हम्म।
चलो बोलो ऑप्शन क्या क्या दे रखा है।
ऑप्शन है पाँच सौ पंद्रह पाँच सौ पचास
पाँच सौ पंद्रह, पाँच सौ पचास,
और चार हजार छः सौ पंद्रह
चार हजार छः सौ पंद्रह,
चार हज़ार छः सौ पैंतीस।
चार हजार छह सौ पैंतीस।
पैंतीस।
चलो ठीक है, एक बार देखते हैं। किसी भी संख्या को बहत्तर से गुणा करना था, आपको संख्या दे रखी है क्या?
एक्स।
नहीं दे रखी ना, तो हमने क्या कंसिडर कर लिया, x।
एक्स मान।
किसी भी संख्या को बहत्तर से गुणा करना था, किससे गुणा करना था?
बहत्तर।
बहत्तर से। आपने उस संख्या x को गुणा किससे कर दिया?
सत्ताईस
सत्ताईस से। ये लिखना आना चाहिए कि बहत्तर से तो गुणा करना था, परंतु हमने उस संख्या को सत्ताईस से गुणा किया। किससे गुणा किया? सत्ताईस से।
सत्ताईस।
तो बोल रहा उसके अंकों में अंतर आ जाता है, जो भी रिजल्ट आ रहा है रिजल्ट में अंतर आ रहा है तेईस हजार एक सौ पिचहत्तर का। तो हमें क्या करना होगा भाई, ये पहला ब्रैकेट हो गया और ये दूसरा ब्रैकेट, इन दोनों में अंतर करना होगा, यानी बहत्तर में से सत्ताईस को माइनस करना होगा। तो बारह में से सात गया तो पांच आ गया,
हम्म।
छह में से दो गया तो कितना आ गया, चार। तो ये आ गया x इंटू पैंतालीस बराबर आ गया तेईस हजार एक सौ पिचहत्तर आ गया।
हाँ।
अब पैंतालीस के इसमें डिवाइड करेंगे तो देखिए x की वैल्यू आ जाएगी, x बराबर तेईस हजार एक सौ पिचहत्तर में किसका डिवाइड करेंगे, पैंतालीस का।
पैंतालीस।
यहाँ पाँच और यहाँ पाँच है तो पाँच का डिवाइड कर दो, पाँच नम पैंतालीस, ठीक है, पाँच चौके बीस, तीन बचेगा पाँच छंग तीस, एक बचेगा सत्रह बनेगा पाँच तिया पंद्रह, दो बचेगा पचम पच्चीस।
हाँ।
वापस नौ का डिवाइड करो, नौ पंजे पैंतालीस, फिर एक बचेगा तेरह हो गया, नौ एक कम नौ और नौ पंजे पैंतालीस, तो कितना हो गया पाँच सौ पंद्रह।
पैंतालीस। पाँच सौ
तो वह संख्या कौन सी होगी, पाँच सौ पंद्रह।
पाँच सौ पंद्रह।
ये प्रश्न कभी भी आ जाए ना, इस प्रश्न की पहचान करता हूँ, यहाँ लिखा होगा गलती से,
हाँ।
यानी आपको किसी संख्या को पंद्रह से गुणा करना था लेकिन आपने गलती से उस संख्या को इक्यावन से गुणा कर दिया, संख्या पलटेगी। जैसे देखिए बहत्तर से गुणा था, पलट दो आप, सत्ताईस बना दो।
अच्छा।
संख्या को बावन से गुणा करना था, पच्चीस बना दो।
पच्चीस।
तो आप समझ जाना इनमें अंतर ही करना पड़ेगा। ये इसका पैटर्न पकड़ने का तरीका है।